दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज की जी वीडियो है इसमें आपसे बात करने अला हूँ ग्रेनारो के माइक्रफॉन के बारे में तो मुझे कुछ कमेंट्स आये थी और वो मुझे कह रहे थी कि जो वनप्लस के डिवाइस है उनमें आपको बता दू जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ यहाँ पर जो ऑडियो क्वाल्टी रिकॉर्ड हो रही है वो मैं अपने ग्रेनारो के ही माइक्रफॉन से यहाँ पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज मैं आपको दो ऐसे ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मेंद अगर आपका OnePlus का डिवाइस आपके इस microphone को support नहीं कर रहा तो यह problem आपकी कैसे solve होगी दोनों ट्रिक्स है बहुत ही useful ट्रिक्स है अगर आप इन ट्रिक्स को यहां पर use करते हैं तो आपको जो OnePlus का डिवाइस है वो यहां पर बहुत ही अच्छे तरीके से आपके microphone को support करेगा और यहां पर आपको जो आवाज है बिलकुली clear मिलने वाली है तो चलिए फटाफर से आज की वीडियो start करते हैं चल पर नहीं है तो प्लीज चल को subscribe कर लिजिए अगर वीडियो पसना है तो प्लीज वीडियो को like and share करना मत भूलिए तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए दोस तो वीडियो को start करते हैं और सबसे पहले आपने क्या करना है आपको जो ग्रेनारों को यहां पर microphone है उसको अपने mobile से connect कर लेना तो यहां पर मैंने अपने mobile से इसको connect कर लिए है अब connect करने के बाद आपने चले आना है setting वाले option में तो मैं चले आता हूं यहा यहां पर आपकी settings है उसको नीचे drag करना है और drag करने के बाद देखिए आपको यहां पर option मिल जाता है system का तो हमने जा करना है यहां पर system वाला option है इस पर click करना है अब इस पर click करने के बाद आपको यहां पर option मिलता है OTG storage का तो हमने जा करना है यहां पर जो आपका OTG storage है उ यहाँ पर आपके जो माइक्रोफॉन है ग्रेनारों की उसी से यहाँ पर रिकॉर्ड होने वाली है अगर यह ट्रिक आपके मॉवाइल पर सपोर्ट नहीं कर लिए तो यहाँ पर इसका एक आप्शन और है तो आपको दूसरा और सबसे बड़ी उप्शन बता रहा हूँ और यह 100% यहाँ पर वाक करता है तो उसके लिए आपने यहाँ करना है अपने मॉवाइल पे एक चोटी सी अप्टिकिशन को स्टॉल करना है जिसका नाम है open camera तो यहाँ पर मैं open camera को यहाँ पर open करता हूँ तो जैसी आप open camera को open करते हैं अब आपने यहाँ पर एक छोटी सी setting करनी है तो आपने video को record करने से पहले सबसे पहले उपर setting वाले option में चले जाना है अब setting वाले option जाने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है video setting का option तो हम क्या करेंगे जो video setting है इस पर चले जाते हैं अब video setting में जाने के बाद सबसे पहले आपका जो यहाँ पर video resolution है उसको आप अपने हिसाप से यहाँ कर लीजिए set कर लीजिए तो यहाँ पर मैंने 4K को यहाँ पर क्या क्या हुआ है by default set क्या हुआ है उसके लावा यहाँ पर आप enable digital video installation कर लेना कि इससे क्या होगा जब आप अपनी वीडियो बनाएंगे तो यहाँ पर आपकी जो वीडियो है उसमें आपको अच्छी घास stability देखने मिलेगी आपका camera जाता यहाँ पर हिलेगा नहीं अब हम करते हैं सबसे important बात और वो है यहाँ पर audio record का तो आपने जा करना है सबसे पहले यहाँ पर audio record को on करना है और इसको on करने के बाद देखिए आपको नीचे option मिल जाता है audio source का तो हमने क्या करना है हम चले आएंगे audio source वाले option में अब यहाँ पर जाने के बाद देखिए आपको यहाँ पर बहुत सारे option देखने मिल जाते हैं यहाँ पर आपका जो green आरा को microphone है वही यहाँ पर क्या करेगा आपकी audio को record करेगा और यहाँ पर आपको बहुत ही बड़िया audio quality देखनी को मिल जाती है तो आप इन दोना settings को अगर use करते हैं यह दोना take use करते हैं तो आपकी यह problem यहाँ पर 100% solve होने वाली है तो दोस्तों यह थी एक छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए I hope आपको वीडियो पसना होगी अगर वीडियो पसना है तो प्रीज वीडियो को लाइक करेए चैनल में नहीं है तो प्रीज चैनल सब्स्राइब करना मत भूलिए तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में